साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग 5 मार्च 2023 की जनसत्ता अखबार का एक आर्टिकल है, भविष्य का खदान, भविष्य की खदान। तो ध्यान रखिएगा, ये जो आर्टिकल है आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें लीथियम के संबंध में चर्चा की गई है, क्योंकि क्योंकि अभी हाल ही में जो है जम्मू कश्मीर में लीथियम का बड़ा भंडार मिला है और ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा लीथियम का भंडार है, ठीक है। इसलिए यह लीथियम संबंधित जो विभिन्न पक्ष हैं, लीथियम के बारे में, लीथियम का कहाँ उपयोग होता है, लीथियम खनन से किस प्रकार के नुकसान होते हैं और इससे भारत को क्या फ़ायदे होंगे, उन सभी चीज़ के बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है। तो ये आपके जीएस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसको आप जरूर देखिएगा। तो प्रारंभ करते हैं इसको। देखिए, अभी हाल ही में क्या हुआ है कि जम्मू कश्मीर में लीथियम का बड़ा भंडार मिला है, जिसमें करीब उनसठ लाख उनसठ लाख लीथियम होने का अनुमान लगाया गया है, ठीक है, 59 लाख टन लीथियम का। देखिए, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा किए गए अध्ययन के अनुसार रियासी में पाया गया, जम्मू कश्मीर के रियासी में पाया गया यह लीथियम भंडार उच्च गुणवत्ता का है। सामान्य श्रेणी का जो लीथियम होता है वो 220 पीपीएम, पीपीएम मतलब पार्ट्स प्रति मिलियन का होता है, जबकि जम्मू कश्मीर में मिले भंडार में लीथियम का मा, मा, मानक जो है वो साढ़े पाँच सौ पीपीएम से अधिक है। 300 पीपीएम से अधिक गुणवत्ता वाले किसी भी लीथियम खनिज को अच्छा माना जाता है और ये कितना है, पाँच, साढ़े पाँच सौ पीपीएम से अधिक है। यह लीथियम के बारे में बात करें तो लीथियम जो है यह एक दुर्लभ धातु होती है और विद्युत बैटरी के लिए दुनिया भर में इसकी बहुत अधिक मांग है। अभी तक भारत जो है लीथियम के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहा है, लेकिन अब जम्मू कश्मीर में लीथियम का भंडार मिलने से भारत की आयात पर निर्भरता भविष्य में कम होगी। लीथियम के बारे में बात करें तो लीथियम एक अलौह धातु है, ठीक है, ये एक अलौह धातु है जिसका सबसे महत्वपूर्ण उपयोग जो है मोबाइल, लैपटॉप, डिजिटल कैमरा और विद्युत वाहनों के लिए रिचार्जेबल बैटरी में होता है। दिल के पेसमेकर, खिलौने और घड़ियों जैसी चीज़ों के लिए भी कुछ गैर रिचार्जेबल बैटरी में भी लीथियम का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से लीथियम का प्रयोग रिचार्जेबल बैटरी और गैर रिचार्जेबल बैटरी दोनों में इस्तेमाल किया जाता है। अनेक चिकित्सीय उपकरणों में भी लीथियम का उपयोग किया जाता है, इसलिए भविष्य के लिए लीथियम बहुत महत्वपूर्ण है। वर्तमान में लीथियम सहित निकल और कोबाल्ट जैसे कई महत्वपूर्ण खनिज भारत द्वारा आयात किए जाते हैं। भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए महत्वपूर्ण खनिजों का पता लगाना और उन्हें संसाधित करना बहुत जरूरी है, क्योंकि चाहे मोबाइल फोन हो या सोलर पैनल, हर जगह इन खनिजों की आवश्यकता होती है। उच्च क्षमता वाली रिचार्जेबल बैटरी में उपयोग के कारण लीथियम की बढ़ती मांग को देखते हुए इसे अब एक नया सफेद सोना कहा जाता है। तो सफेद सोना किसे कहते हैं? तो लीथियम को कहते हैं, ठीक है।
और सफ़ेद सोना कहने का एक दूसरा कारण यह भी है कि यह एक नरम तथा चांदी के समान सफ़ेद धातु होती है, जो मानक परिस्थितियों में सबसे हल्की धातु और सबसे हल्का ठोस तत्व है। यह अत्यधिक प्रतिक्रियाशील है और ज्वलनशील होता है। तो इसके जो कैरेक्टरिस्टिक है उसको भी आप याद रखिएगा। इसका उपयोग परमाणु और अन्य उच्च तकनीकी उद्योगों जैसे कि इलेक्ट्रॉनिकी, दूरसंचार, सूचना प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष, रक्षा आदि में भी किया जाता है। उपयोगी मिश्र धातु बनाने में भी लीथियम का उपयोग किया जाता है। देखिए, दुनिया के लगभग 50 फीसद लीथियम भंडार जो है कहाँ पे पाए जाते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा अर्जेंटीना, बोलिविया और चिली में। ये आपके दक्षिण अमेरिकी देश हैं। तो ध्यान रखिएगा दुनिया के लगभग 50 फीसद लीथियम भंडार कहाँ पे मिलते हैं, तो वो अर्जेंटीना, बोलिविया और चिली में है। तो सर्वाधिक भंडार वाले जो देश कहलाएँगे तो इसमें आपका अर्जेंटीना, बोलिविया और चिली आएँगे। ऑस्ट्रेलिया में भी लगभग 27 लाख टन लीथियम के भंडार हैं। लीथियम आयन बैटरी के बाजार में चीन की भागीदारी जो है वो 80 फीसद है। ऐसे में भारत में लीथियम का बड़ा भंडार मिलना कुदरत का खजाना हाथ लगने जैसा है। जीएसआई की रिपोर्ट के अनुसार यह भंडार इतना बड़ा है। जीएसआई का मतलब भूवैज्ञानिक, एक सेकंड, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है, ठीक है। तो जी जी एस आई की रिपोर्ट के अनुसार यह भंडार इतना बड़ा है कि लीथियम के मामले में भारत जो है शीर्ष देशों की श्रेणी में आ गया है भंडार के मामले में। अब पेट्रोल, डीजल, कोयला और प्राकृतिक गैसों के भंडार तेजी से घटते जा रहे हैं तथा दुनिया के सामने स्वच्छ ऊर्जा को अधिक से अधिक बढ़ावा देने की चुनौती है। इसे देखते हुए लीथियम की भूमिका आने वाले समय में और भी महत्वपूर्ण हो जाएगी, क्योंकि स्वच्छ ऊर्जा का संचय करने के लिए लीथियम बैटरी की जरूरत पड़ेगी। तो इसका इस्तेमाल जो है बैटरी के रूप में एनर्जी को स्टोर करने में होता है। एक अनुमान के अनुसार 2040 तक दुनिया भर में स्वच्छ ऊर्जा के रूप में 90 फीसद तक लीथियम का उपयोग किया जाएगा 2040 तक, क्योंकि जैसे जैसे विद्युत वाहनों की मांग बढ़ेगी वैसे वैसे लीथियम आयन बैटरी का उपयोग भी बढ़ेगा, वैसे वैसे लीथियम आयन बैटरी का उपयोग भी बढ़ेगा। लीथियम आयन बैटरियों में पुरानी बैटरियों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा घनत्व होता है। तो इसके डिफरेंसेस देखिएगा, लीथियम आयन बैटरी और जो पुरानी बैटरी है। तो लीथियम आयन बैटरियों में पुरानी बैटरियों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा घनत्व होता है, इसलिए पुरानी बैटरियों की तुलना में काफ़ी छोटी होती हैं, साथ ही ये अधिक हल्की और ताकतवर होती हैं। ये अधिक ऊर्जा का संचय करने में सक्षम होती हैं। रिचार्जेबल होने के साथ साथ इनका जीवन लाइफ स्पैन जो होता है वो भी लंबा होता है। इस तरह लीथियम आयन बैटरी भविष्य में ऊर्जा का बड़ा स्रोत, एक सेकंड, बड़ा स्रोत जो है, बड़ा स्रोत बनेगी। दुनिया के कुल उत्पादित लीथियम का लगभग चौहत्तर, सेवेंटी फोर फीसद उपयोग जो है बैटरियों में होता है। चीन दुनिया भर में लिथियम आयन बैटरियों का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है। तो ये फैक्ट याद रखिएगा कि लिथियम आयन बैटरियों का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक कौन है, तो चाइना है। अभी दुनिया के अधिकांश देश इन बैटरियों के लिए काफी हद तक चीन पर निर्भर है। भारत बड़ी संख्या में चीन से इन बैटरियों को खरीदता रहा है, मगर चीन की चालबाजियों और विस्तारवादी नीतियों को देखते हुए कोरोना के बाद दुनिया के अधिकांश देश चीन पर अपनी निर्भरता को कम करना चाहते हैं। भारत भी आत्मनिर्भर बनने के साथ साथ इस क्षेत्र में अपने लिए अपार संभावना अपार संभावनाएँ तलाश रहा है। वह अर्जेंटीना वह अर्जेंटीना, चिली, ऑस्ट्रेलिया और बोलिविया जैसे लिथियम समृद्ध देशों, अर्जेंटीना, चिली, ऑस्ट्रेलिया और बोलिविया जैसे लिथियम समृद्ध देशों की खदानों में हिस्सेदारी खरीदने के लिए प्रयास कर रहा है। देश में ही लिथियम मिलने से बैटरी निर्माण को बढ़ावा मिलेगा तथा भारत सरकार ने 2030 तक वाहन क्षेत्र में विद्युत वाहनों की हिस्सेदारी 30 फीसद तक बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया। तो ये फैक्ट भी याद रखिएगा कि भारत सरकार ने 2030 तक वाहन क्षेत्र में विद्युत वाहनों की हिस्सेदारी 30 फीसद थर्टी फीसद तक बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। एक अनुमान के अनुसार भारत में विद्युत वाहनों का बाजार 2030 तक लगभग 206 अरब डॉलर तक पहुँचने की संभावना है विद्युत वाहनों का, ठीक है, जिससे लगभग 10 लाख नौकरियाँ और लगभग 5 करोड़ रोजगार के अवसर पैदा होने की उम्मीद है। भारत में लिथियम का भंडार मिलने से इसकी आर्थिक हालत तो सुधरेगी, पूरी दुनिया में इसका प्रभाव भी बढ़ेगा। विश्व बैंक के अनुसार जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित करने के लिए 2050 तक, ये विश्व बैंक का कहना है कि जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित करने के लिए 2050 तक लिथियम जैसे खनिजों के खनन में 500 फीसद तक वृद्धि करनी होगी। देश का पहला लिथियम भंडार कर्नाटक में खोजा गया था, ठीक है। 2021 में वहाँ लिथियम का एक छोटा भंडार मिला था कर्नाटक में, जिसमें लगभग 1600 टन लिथियम होने की संभावना जताई गई थी, पर अब भारत में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा लिथियम का भंडार मिला है। तो ये फैक्ट याद रखिएगा। इतनी बड़ी मात्रा में लिथियम का मिलना भारत के लिए रणनीतिक रूप से भी बेहद अहम है। विशेषज्ञों के अनुसार जम्मू कश्मीर में मिला लिथियम का विशाल भंडार कार्बन उत्सर्जन को कम करने के भारत के प्रयासों में मददगार साबित होगा। अब इसके ड्रॉबैक्स को भी थोड़ा देखते हैं। देखिए, हालाँकि लिथियम के भंडार से लिथियम को निकालना भी एक लंबी प्रक्रिया है और इसके लिए भारत को कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। लिथियम के खनन की प्रक्रिया पर्यावरण के अनुकूल नहीं होती है। क्यों? क्योंकि इसमें पानी का काफी इस्तेमाल किया जाता है और वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। खनन के बाद लिथियम को खनिज तेल का इस्तेमाल कर पकाया जाता है, जिसकी वजह से वह जगह पूरी तरह जलकर सूख जाती है और वहां काले धब्बे पड़ जाते हैं। खनन के कारण मृदा क्षरण, पानी की कमी, वायु प्रदूषण और जैव विविधता की क्षति एक बड़ी चिंता का कारण है। इसके अलावा अस्थिर हिमालय क्षेत्र में खनन जोखिम भरा होता है। इसके अलावा अस्थिर हिमालय क्षेत्र में खनन जो है वो जोखिम भरा होता है। यही कारण है कि अक्सर स्थानीय निवासी लिथियम की खनन प्रक्रिया का विरोध करते हैं। उनका मानना है कि इससे प्राकृतिक संसाधन नष्ट हो जाएँगे और आगे चलकर पानी की किल्लत का सामना करना पड़ेगा।
देश और दुनिया के लिए लीथियम की बढ़ती जरूरतों को देखते हुए इसकी कम नुकसानदायक खनन प्रक्रिया पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। यानी खनन के ऐसे तरीके तलाशने होंगे जिसमें पर्यावरण को कम से कम नुकसान हो और पानी जैसे प्राकृतिक संसाधन का भी एक सीमा तक उपयोग हो। लीथियम की खोज का अधिकतम लाभ हासिल करने के लिए इसे बैटरी ग्रेड लीथियम में परिवर्तित करने की तकनीक भी देश में विकसित करनी होगी। किसकी? बैटरी ग्रेड लीथियम में परिवर्तित करने की तकनीक। देखिए, लीथियम के साथ साथ देश को कोबाल्ट और निकल जैसे खनिजों की भी आवश्यकता है, जो EV battery, electrical vehicle battery निर्माण के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हमें बैटरी पुनर्चक्रण की संभावना का भी पता लगाना चाहिए। EV electrical electrical vehicle battery आपूर्तिकर्ता देश बनने की दिशा में आगे बढ़ते हुए उच्च गुणवत्ता वाली बैटरी बनाने के लिए अधिकतम निवेश करना चाहिए। तो ये यहाँ पर जो है लीथियम के संबंध में जो भी विभिन्न पक्ष हो सकते हैं उन सभी की चर्चा इस वीडियो में की गई है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।